दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CSS के selector की कि हमारे CSS में selector क्या होते हैं और यह कैसे काम करते हैं कितने प्रकार के selector CSS में पाय जाते हैं यह सारा कुछ हम इस वीडियो में cover करेंगे तो दोस्तो सबसे पहले starting करते हैं हमारे question से what is CSS selector यानि हमारे CSS में selector क्या होते हैं तो दोस्तो CSS selector are used to find or select the HTML element you want to style यानि कि जिस भी आप HTML के element को style करना चाहते हैं उस से target करने के लिए यानि उस element को target करने के लिए आपको कुछ ऐसे keyword जो है find करना चाहिए या keyword जो है दिये जाते हैं जिने selector कहते हैं तो यही जो keyword है इन ही keyword के थुरू आप पूरे HTML के element को tag को target कर सकते हैं उसमें style provide कर सकते हैं और उसको जो है काफी खुबसूरत बना सकते हैं इसके साथ साथ we can divide CSS selector into 5 categories यहां मैंने CSS की 5 category बनाई हैं जिनके अंतरगत हमारी पूरे CSS में जितने भी selector होते हैं सारा इन categories में cover हो जाएगा तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं हमारी CSS की जो भी categories हैं सबसे पहले आती है simple selectors दूसरी इसकी category आती है combinator selector pseudo classes selector pseudo element selector and attribute selector तो इसमें बहुत सारे selector आते हैं दोस्तों जिसको इस वीडियो में cover करना बहुत ही complexity आ जाएगी और यह वीडियो लेंटी हो जाएगा इसलिए जो है मैं सिर्फ simple selector की इस वीडियो में discuss करूँगा कि simple selector में कौन कौन से selector आते हैं बाकि selector जो भी selector है चाहे combinator selector हो pseudo classes हो या pseudo element हो इसके बाद चाहे attribute selector हो तो यह सारा कुछ मैं cover करूँगा लेकिन इनके लिए एक अलग ही separate वीडियो चाहिए तो इनके लिए मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें सभी CSS selector के बारे में discuss करूँगा तो चले वीडियो को दिख रहा है कि एक p tag है उसके बाद curly brush open है और curly brush close है और इसके बीच में जो है हमारी CSS की property जो की column से separate हो रही है और उसके बाद red value होती है यानि property होती है हम property के यूज़ करते हैं और उनकी value के यूज़ करते हैं तो यह value भी predefined होती है हर property की कुछ fix value होती है और इसके बाद हम semi column लगाते हैं तो यह कुछ CSS का apply करने का एक तरीका है जिसमें हम जो है target करते हैं selector के through तो यह CSS में जैसा की p tag है तो यह p tag target करता है कि हमारे जो html है हमारे html के body section में जितने भी p tag आएंगे जितने भी paragraph tag आएंगे सभी में color जो है color चुकि color property यूज हो यह तो color क्या हो जाएगा red हो जाएगा क्यों क्योंकि इसकी color की value क्या हमने दी है red तो आई थिंग आपको यह elector समझ में आया होगा इसके बाद दोस्तों बात करते हैं हमारे simple selector में कौन कौन से selector आते हैं तो जैसा कि इस figure में ही दिख रहा है कि CSS selector में सबसे पहले आते हैं element selector so element selector जिने हम tag name selector के नाम से भी जानते हैं number two id selector जो की very very important है दोस्तों class selector तो id और class यह दोनों काफी important और बहुत ही important कह सकते हैं आप selector हैं जिनमें पूरा web designing टिका हुआ है इसके साथ जो fourth number में आता है universal selector यह भी बहुत ज़्यादा popular selector है और इसके साथ जो पाँचमा और last selector है simple selector की category में आता है grouping selector तो चलिए one by one आप discuss करते हैं by tag name selector से कि किस तरह selector काम करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों by tag name selector जिसे element selector के नाम से भी जाना जाता है तो जैसा कि इसमें definition में ही है कि the tag name selector is also known as element selector यहीं हमारे जो tag name selector हैं उन्हें हम element selector के नाम से भी जानते हैं इसके बाद दोस्तो tag name selector select html element based on the html tag name जो हमारे html element selector होते हैं वो हमारे html का tag होता है जो भी जितने भी हमारे html के tag हैं उनके tag की name के अधार पर जो है हमारा यह target करता है element selector For example, आप देख सकते हैं, h1 हो सकता है, li tag हो सकता है, menu tag हो सकता है, paragraph tag हो सकता है, body tag हो सकती है, article tag हो सकता है तो इनकी through क्या है, हम target कर सकते हैं, अलग-अलग html के elements को यहाँ एक example है, जैसे कि मैंने body tag लगाया, उसके बाद curly brush open किया, curly brush close किया आपको जब भी किसी selectors के through, आप html के element को design करना चाहते हैं, तो आप इसी same तरीके से जो है उसमें color value वेगारा देंगे, यानि उसमें CSS apply करेंगे, तरीका समका same है, बस target में जो keyword यूज हो रहा है, जो भी selector यूज हो रहा है, वो अलग-अलग हो सकते हैं यहाँ एक example है, जैसे कि मैंने body tag को select किया है, उसके बाद curly brush open और curly brush close किया है, क्योंकि इसमें जो भी property यूज करूँगा, जो भी value देंगा, वो body tag में को target करें, इसके अलाबा इसमें जो इसमें property हैं, ये effect ना करें किसी other block को, तो इसको separate करने के लिए curly brush open और curly brush close किये जाते ह जैसे कि ये figure में भी है, जैसे कि यहाँ एक h1 tag है, जो कि हमारे heading tag को represent करता है, जो कि एक selector है, इसके बाद curly brush open, उसी सेम तरीके से, जैसे कि मैंने body tag को बताया, और उसके बाद curly brush close है, और बीच में इसकी value दी गई है, color, colon blue, जो कि एक color की value है, इसके बाद font size, जो कि एक property है, उसके बाद colon, फिर 20px, px का मतलब यहाँ होता है, pixel, यानि 20px, उसके बाद semicolumn, तो इस तरह से आप देख सकते हैं, किस तरह से हम CSS को apply करते हैं, with the using of selector, अब बात करते हैं, दोस्तों, हमारे बहुत important selector, class selector की, तो class selector क्या होती है, कि अगर आप multiple element can the same class values, अगर आप multiple element को आप same class दे सकते हैं, यानि कि एक ही नाम दे सकते हैं, एक ही class का नाम, कई सारे element, कई सारे HTML के element दे सकते हैं, CSS selector consist of dot, यानि कि जो हमारा class selector होता है, वो dot से represent होता है, जब भी आप उसको use करेंगे, उसमें CSS की property apply करेंगे, dot लगाएंगे, उसके बाद class name देंगे, इस तरह से ये आप multiple HTML के tag को same class name दे सकते हैं, a class name is defined using the class attribute, जब भी आप class नाम का use करेंगे, तो class attribute का use करेंगे, attribute बनाने का तरीका भी मैंने आपको previous वीडियो में बता चुका हूँ, कि सबसे पहले आप class लिखेंगे, फिर equal sign लगाएंगे, और double quotes में class का नाम लिखेंगे, same वही तरीका id में भी है, apply कर सकते हैं, सबसे पहले id लिखेंगे, equal sign लगाएंगे, और double quotes में id का नाम लिखेंगे, और ये जो हमारा class होती है, ये represent होती है dot से, और उसके बाद जो भी आप class का नाम बनाएं है, dot और class name, यानि उसके बाद class name लिखेंगे, जोस्तों अब बात करते हैं, हमारे second बहुत important selector की id selector, कि id selector क्या होता है, तो the id selector is very useful when targeting a single line HTML, यानि कि अगर आप HTML की एक line को, और यानि single statement को, single element को design करना चाहते हैं, उसको target करना चाहते हैं, तो आप id की help से बहुत ही easy तरीके से कर सकते हैं, an id selector represented by hashtag sign followed by an id name, यानि कि जब भी आप CSS में id selector का use करेंगे, यानि id वनाएंगे किसी tag में, तो सबसे पहले तो आप जो है, उसको hashtag से denote किया जाता है, यानि hashtag से उसको represent किया जाता है, उसके बाद जो भी आपने id वनाई है, उसका नाम लिखेंगे, जैसे यहाँ आपको एक figure में example दिखा है, जैसे कि paragraph tag है, उस paragraph tag में id attribute का use करके, हमने क्या किया है, first name id वनाई है, जब भी इसको हम call करेंगे, यानि जब भी हम id का use करेंगे, तो सबसे पहले हमने लिखा है hashtag, उसके बाद first name, जो की हमारा id का नाम है, उसके बाद हमने curly breath open किया, curly breath close किया, और ये open curly breath और close करेंगे, ब्लेस के जो है, अंदर ही हमने CSS की value दी है, CSS की property यूज की है, color, colon, उसके बाद green, semicolumn, उसके बाद font size, large, या large दे सकते हैं, या आप number में दे सकते हैं, 20 pixel, 25 pixel, उसके बाद semicolumn, इसी तरह हमने एक और paragraph में id दी है, hometown, जो हम कैसे target करेंगे, तो सबसे पहले हम hashtag दिया, hometown, उसको लिखा हमने, उसके बाद curly brush open किया, curly brush close किया, और ये open और close curly brush के अंदर ही, हमने CSS की property यूज की, color, उसके साथ हमने hexadecimal color code दिया, hashtag 000000, यानि कि ये black को represent करता है, तो इस तरह से I think आपको id selector के बारे में जानकारी मिली होगी, अब दोस्तों बात करते हमारे class और id में basic difference क्या है, जैसे कि एक live example देखें दोस्तों, कि माली जी MCA की एक class है, तो MCA की class में देखा जाए तो 200 student पढ़ते हैं, ठीक है, तो अगर किसी teacher ने कहा, कि MCA के सभी student room number 3 में आ जाएं, तो ऐसी situation में क्या होगा, room number 3 में जितने भी MCA की student है, वो सभी MCA की student room number 3 में आ जाएंगे, चाये वो 2 हो सकते हैं या 200 हो सकते हैं, लेकिन अगर बोला जाए 001 या 002 जो भी id नाम के student है, या जिनका भी role number 001 है, या 002 है, केवल वही जो है हमारे room number 3 में आ जाएं, तो ऐसी situation में जिस भी student का role number 001 या 002 होगा, केवल वही room number 3 में जाएगा, तो आइधिंग दोनों के बीच में अंतर और difference पता चला होगा, कि जो हमारी id होती है, हमारे एक page में केवल एक ही वारियोज होगी, लेकिन class में क्या होता है, class में ऐसा कोई barrier नहीं है, या एक page में एक ही class कई सारे element में हो सकती है, लेकिन हर element में id अलग अलग ही होगी, यानि id unique होती है, इसके बाद दोस्तों बात करते हैं हमारे grouping selector की, कि grouping selector क्या होते हैं, तो इसमें क्या होता है दोस्तों, sometimes multiple CSS rule set may have similar declaration, take a look at this example, यानि कि हम अगर दो या दो से अधिक selector का use करके target करते हैं, तो वो हमारे grouping selector के अंतर गत आते हैं for example, जैसे हमने लिखा है, h1, कॉमा दिया, उसके बाद p tag लगाया, यानि कि हमारे h1 के बाद जितने भी p tag आ रहे हैं, उसके बाद curly, यानि open और उसके बाद हमने curly brush को close किया, इसके बाद हमने इन दोनों open और close curly brush के अंदर ही हमने CSS की property लगाई हैं, यानि कि font family aerial हो जाए और color हो जाए green, तो यहां इसका मतलब यह है दोस्तों कि हमारा h1 जो हमारा heading tag को represent कर रहा है, तो h1 की बाद जितने भी paragraph आ रहे हैं, सभी में font family aerial हो जाएगी और color हो जाएगा उनका green, तो I really hope कि आपको grouping selector भी काफी अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, जिसमें हम दो या दो और ID का combination बना सकते हैं, तो इस तरह से हम use करेंगे grouping selector का, अब बात करते हैं हमारे last और बहुत important CSS selector, universal selector की बारे में, कि universal selector क्या होता है, तो दोस्तों यहां universal selector की एक definition है, कि the universal selector is one in CSS, star sciences से represent करते हैं, denote करते हैं, select all HTML element or tag on the whole page, यानि कि अगर हम पूरे HTML के element को एक साथ target करना चाहें, यानि universal selector क्या करता है, एक page में जितना भी material आ रहा है HTML का, यह सभी को target कर देगा, इसके अंदर का body भी आती है, इसके साथ अगर आपने span tag लिया है, div tag लिया, सभी में यह सारी चीज़ें अपलाई हो जाएंगे universally, क्योंकि यह हम universal selector का use कर रहे हैं, यहाँ एक example है, जैसे कि हमने dog type HTML लिखा है, उसके बाद HTML का tag लगाया, उसके बाद head tag style, और style के अंदर ही हमने क्या किया, हमने start sign लगाया, और start sign के बाद open curly brush, close curly brush के अंदर text लिखा है, text align center, और color हो जाए blue, इसका मतलब यह है कि जितना भी body tag में material आ रहा है, चाहे वो h1 हो या paragraph tag हो, जितने भी paragraph tag आए या चाहे जितने भी h1 tag आए, सब ही जो है center align हो जाएंगे और उनका color universally blue हो जाएगा, यह आप figure के माद्यम से भी समझ सकते हैं, तो thanks for watching this video, I really hope कि आपको CSS के selector बहुत अच्छे तरिके से समझ में आए होंगे, और अगर आपको वीडियो अच्छा लग हो हो तो please वीडियो को like and share करें, अगर आप हमारे चैनल में पहली वार आए हैं, पहली वार विजिट किया हैं और इस वीडियो को पहली वार देख रहे हैं, तो please चैनल को subscribe करें, आपकी subscribe की बहुत जरूरत है,